Students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर 33, ठीक है। गणित सब्जेक्ट की है बेटा, सेवन्थ क्लास के बच्चों के लिए है, 4 तारीख की है, जिसमें हम क्या करेंगे, राशियों की तुलना करना सीखेंगे, जिसमें अनुपात और प्रतिशत होता है। तो देखो बेटा यहाँ पर करते हैं प्रैक्टिस इसकी। फर्स्ट क्या दिया है, सात रुपये और अस्सी पैसे का अनुपात कितना होगा ये हमें बताना है। तो देखो बेटा सात रुपये और अस्सी पैसे का अनुपात कितना होगा। जब कभी भी हम अनुपात निकालते हैं तो हमारे जो ये होते हैं बेटा, ये जो, अ, जिसमें हम इनको, अम, एक तरीके से कह लो उनकी राशि जो होती है वो सेम होनी चाहिए। जैसे यहाँ पर रुपए और यहाँ पर पैसे हैं, तो या तो हम इसको भी रुपए में चेंज करें और इसको भी रुपए में चेंज करें, ठीक है, या इसको पैसे में या उसको पैसे में। तो देखो हम क्या करेंगे बेटा, हम मान लो रुपए को चेंज करते हैं तो रुपए, एक रुपये में बेटा कितने पैसे होते हैं, सौ पैसे होते हैं, ठीक है। तो सात रुपये में कितने पैसे होंगे बेटा, सात सौ पैसे होंगे, ठीक है। तो सात सौ पैसों का अस्सी पैसों से अनुपात निकालो तो कितना आएगा बेटा, तो आपका आएगा यहाँ पर वन मिनट, यहाँ पे हमें इस रूप में नहीं दिया, हमें क्या करना पड़ेगा, हमें पैसों को चेंज कर लेते हैं रूपों में। तो एक रुपये में सौ पैसे होते हैं, ठीक है, यानी कि सौ रुपये में कितने पैसे हो गए बेटा, वन बाई हंड्रेड। अब क्या नाम है, अस्सी पैसे में कितने हो गए, वन बाई हंड्रेड इंटू में अस्सी, तो एक से एक कट गया, एक बट-, बचा तो जीरो पॉइंट आठ होया, ठीक है। पहले हमारे सात रुपये थे बेटा, अब हमारे यहाँ कितना आ गई रुपये जीरो पॉइंट आठ, तो हमारा अनुपात क्या आएगा, ये वाला हमारा अनुपात आएगा, ठीक है। तो ये हमें चेक करके देखना है, हमने यहाँ पर पैसों को रुपए में बदला है, ओके। अब बेटा नेक्स्ट देखो, छः और चार का समतुल्य अनुपात, छः और चार का समतुल्य अनुपात क्या होगा, यानी कि जो इसका अनुपात लिया उसका भी अनुपात इसी के बराबर आना चाहिए। जैसे कि समतुल्य अनुपात ये होता है बेटा, छः और चार को डिवाइड करो, दो दूनी चार, दो तिया छः, ये आया, ठीक है। तो यहाँ पर तीन और दो, यानी कि ये तो है नहीं। उसके बाद बेटा हम ये भी तो कर सकते हैं, छः को गुना कर सकते हैं, किससे, दो से कर दो, नीचे भी करना पड़ेगा, इसको भी दो से कर दो, तो क्या आया, छः दूनी बारह, चार दूनी आठ, तो ये वाला हमारा आ गया, ओके। या फिर आप यहाँ से भी देख सकते थे, या तो हम किसी को एक ही उससे डिवाइड कर दे। हमने यहाँ पर क्या किया था, हमने इसको दो से डिवाइड करके देखा था, ठीक है, छः, दो को छः से किया था तो तीन आया था, चार, दो को चार से किया तो दो आया था, जो कि हमारा ये अनुपात यहाँ आया ही नहीं। ठीक है, तो हम गुना करके देख लेते तो गुना में हमारा ये आ गया, तो ये समतुल्य अनुपात होते हैं। ओके, उसके बाद बेटा यहाँ पर दिया है जीरो पॉइंट छत्तीस का प्रतिशत रूप हमें बताना है। तो देखो जीरो पॉइंट छत्तीस है, उसको हमें क्या बताना है प्रतिशत रूप में, यानी कि इसको क्या करना है, हमें गुना करना पड़ेगा सौ से। अब इसको सौ से गुना करोगे तो यहाँ पर देखो बेटा जीरो पॉइंट छत्तीस है ना, तो हम ये पॉइंट हटा देंगे तो हमारे नीचे हंड्रेड आ जाएगा। गुना में यहाँ पर सौ था, ये इससे कट गया तो हमारा क्या आ गया प्रतिशत रूप ये वाला आ गया छत्तीस प्रतिशत। ओके, प्रतिशत बनाना होता है तो हम क्या करते हैं बेटा, गुना करते हैं सौ से, प्रतिशत हटाना हो तो हम डिवाइड करते हैं सौ से। ठीक है, देखो चार दिनों के प्रतिशत रूप में चौबीस घंटे हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पर क्या बोल रहे हैं बेटा, आपको ये समझना है। इन्होंने बोला है कि चार दिन है, ठीक है, एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं, हम सब जानते हैं एक दिन के अंदर चौबीस घंटे होते हैं, तो चार दिन के अंदर कितने हो जाएंगे, चौबीस गुना में चार। अब इन्होंने ये बोला जो चार दिन है उसमें जो चौबीस घंटे हैं चार दिनों में, उनका प्रतिशत निकालो। तो देखो बेटा पहले चार दिन के निकाल लिए हमने, कितने आएंगे, छियानवे घंटे आ गए। अब इन्होंने बोला इन छियानवे घंटों में से चौबीस घंटों का प्रतिशत निकालो, तो क्या करेंगे, छियानवे घंटों में से चौबीस घंटों का प्रतिशत निकालना है, तो प्रतिशत निकालने के लिए सौ से गुना करेंगे। तो ये क्या बन गया बेटा, हम इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं, ठीक है, तो ये हमारा ये वाला है, समझ रहे हो। पहले मैं क्या बोला, चार दिन है, चार दिनों में जितने घंटे हैं उनमें से चौबीस घंटों का प्रतिशत रूप निकालो। चौबीस घंटे कितने प्रतिशत के बराबर होते हैं ये बोलना है इनका। तो पहले तो हम ये लगा लेंगे, चार, जो चार दिन है उनमें कितने घंटे हैं, छियालीस घंटे हैं। अब उन, सॉरी छियानवे घंटे हैं, तो छियानवे घंटे में से चौबीस घंटों का प्रतिशत निकालना है। तो छियानवे घंटों में से चौबीस घंटे का प्रतिशत निकालेंगे तो वो किसके बराबर आ गए बेटा, वे आ गए इसके बराबर। ओके, उसके बाद चौरासी का पच्चीस परसेंट, ठीक है, तो चौरासी का पच्चीस प्रतिशत ये होता है, यानी कि हम यहाँ प्रतिशत हटा रहे हैं, ठीक है, दे रखा है हमें पहले से ही प्रतिशत, तो हमें प्रतिशत हटाना है, तो हम डिवाइड कर रहे हैं। तो पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौके सौ, चार से करो, चार दूनी आठ, चार एकम चार, तो इक्कीस आएगा इसका आंसर। ओके, तो इस तरीके से हम इनको सोल्व करते हैं। पहले में राशियाँ बराबर करनी होती हैं। अब यहाँ पर देखो और अधिक समझते हैं, अभ्यास करते हैं। मिश्रित फल जैम के एक जार की मूल्य नब्बे रुपये है, मतलब एक फल का जैम का एक बॉक्स है, कुछ भी है सामान खरीदा, उसकी मूल्य नब्बे रुपये है। कौन सा कूपन बेहतर सौदा रहेगा कि वो कौन से कूपन को अप्लाई करे कि उसे ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट हो। पहले में उसको सेवेंटी फाइव परसेंट ऑफ मिल रहा है और इसमें उसको पंद्रह रुपये ऑफ मिल रहे हैं, ठीक है।
तो देखो over any purchase of twenty, तो नब्बे रुपये का, यानी कि देखो बेटा क्या बोला है अब इन्होंने इस क्वेश्चन में, नब्बे रुपये कीमत है, ठीक है, नब्बे रुपये कीमत है। अब यहाँ बोला गया है कि पिछहत्तर परसेंट ऑफ है, यानी कि इसका पिछहत्तर परसेंट कितना होगा हम निकाल लेंगे। ओके, तो क्या होगा, पच्चीस तिया पिछहत्तर, पच्चीस चौके सौ, चार से इसको करो तो कितना आएगा बेटा, चार दूनी आठ, एक बचा, ठीक है, फिर चार दूनी आठ, ये पूरा पूरा डिवाइड नहीं हो रहा है तो हम इसको यहाँ से अलग से डिवाइड कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आया, नौ तिया सत्ताईस, दो सौ सत्तर को चार से डिवाइड करो। अब यहाँ पर क्या आएगा बेटा, चार सते अट्ठाईस होता है तो ये छः पर जाएगा, चार छः चौबीस, ठीक है, चौबीस पर गया, कितने बचे बेटा, तीन बचे, तो कितना होगा, फिर से चार सते अट्ठाईस हो गया, फिर कितने बचे, ऐसे समझो आप दो सौ सत्तर है इसमें, तो चार से डिवाइड किया तो चार छः चौबीस, कितने बचे, तीन, फिर से गया चार सते अट्ठाईस, दो बचे, फिर एक और पॉइंट लगा के एक जीरो उतारेंगे बेटा यहाँ पर, तो चार पंजे बीस, तो कितना आया सड़सठ पॉइंट फाइव, ठीक है, कितना आया सड़सठ पॉइंट फाइव, यानी कि सड़सठ पॉइंट फाइव रुपये का उसको क्या मिल जाएगा, ऑफ मिल जाएगा। नब्बे में से ये घटाओगे सड़सठ पॉइंट फाइव तो कितना आएगा बेटा, नब्बे में से सड़सठ पॉइंट फाइव घटा दो तो पाँच, इधर कितने थे नौ, नौ में थे सात गए तो कितने बचे बेटा, दो बचे, ठीक है। और यहाँ पर आठ में से छः गए तो एक हम पहले ही ले चुके थे तो वन, यानी कि उसको ये बारह रुपये की चीज़ मिलेगी, साढ़े बारह रुपये की, ठीक है, कितने रुपए की, साढ़े बारह रुपये की उसको ये मिल जाएगी, ठीक है। और पंद्रह, और जबकि उसमें क्या था, पंद्रह रुपये घटते और पंद्रह घटने के बाद सेवेंटी फाइव रुपये की चीज़ उसको मिलती, ठीक है। अब यहाँ से कितने रुपए घटे हैं बेटा, अब यहाँ से उसके seventy, sixty seven point five rupees घटे हैं, ठीक है, नब्बे में से। तो किस में ज़्यादा फ़ायदा हुआ, अब इसको इतने रुपए में मिलेगी जब उसको इतने रुपए में मिलती, तो पहले वाले में फ़ायदा है, ठीक है। आप इस तरीके से देखते हो, हो सकता है ये इसको एक बार देख लेना। देखो बेटा यहाँ से एक लिया तो यहाँ कितने हो गए, दस, दस में से पाँच गए पाँच, ठीक है। उसके बाद बेटा यहाँ पर क्या है, यहाँ पर बचे आपके नौ, नौ में से सात गए दो, ओके। फिर यहाँ से एक पहले ही जा चुका था तो यहाँ कितने बचे आठ, आठ में से छः गए तो कितने बचे बेटा, सॉरी दो बचे, यहाँ बाईस रुपये की चीज़ मिली, ओके। तो इस तरीके से बेटा हम इसको सोल्व करते हैं।
उम्मीद करती हूँ समझ आ गया होगा आपको टॉपिक। अब हम नेक्स्ट देखते हैं। अब बेटा नेक्स्ट देखो यहाँ पर क्या है आपका, रिक्त स्थान भरिए, ठीक है। यहाँ पर ए में क्या दिया है, सौ मीटर का पच्चीस प्रतिशत पचास मीटर के कितने प्रतिशत के बराबर होगा, ये हमें बताना है। इनको कैसे सोल्व करते हैं बेटा, देखो पहले लिखोगे आप सौ मीटर, ठीक है, का का मतलब होता है गुना, पच्चीस प्रतिशत किसके बराबर होगा, पचास मीटर के, हम मान लेते हैं बेटा किसके, ए प्रतिशत के बराबर होगा, ठीक है, हमने ए मान लिया। तो सौ मीटर गुना में पच्चीस प्रतिशत हटा हटाने के लिए हम नीचे हंड्रेड लगा देते हैं, फिर पचास मीटर गुना में ए के नीचे भी हम हंड्रेड लगा देंगे, ठीक है। अब बेटा ये हंड्रेड लगा दिए, देखो इधर भी गुना है इधर भी गुना है, ठीक है। तो क्या होगा, हम ये सारी चीज़ें इधर ले आते हैं, ए को छोड़ देते हैं हम एक साइड। यहाँ पर क्या हुआ, हंड्रेड मीटर गुना में पच्चीस अपॉन में हंड्रेड, जो इधर था बेटा ये ये जब इधर जाएगा तो क्या होगा, नीचे वाला ऊपर और ऊपर वाला नीचे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, गुना में हंड्रेड तो ऊपर आ जाएगा और ये पचास जो है वो ऊपर था तो नीचे आ जाएगा। अब यहाँ देखो ये मीटर से मीटर कट गया, ये हंड्रेड से हंड्रेड कट गया, और यहाँ पर पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास, ठीक है। अब दो से डिवाइड करोगे तो ये पचास आ जाएगा, यानी कि एक इसके बराबर हो गया पचास के, यहाँ पर क्या आएगा पचास प्रतिशत, ओके। तो आपने एक चीज़ नोटिस की बेटा, यहाँ पर जब हमने इसको आधा किया तो ये हमारा क्या हो जाएगा, दुगना हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे ही यहाँ पर तीन सौ है, तीन सौ का बारह प्रतिशत जो होगा, यहाँ पर देखो हमने बारह को क्या कर दिया बेटा, आधा कर दिया, तो इसको मतलब हमें क्या करना पड़ेगा, दुगना, यानी कि ये छः सौ हो जाएगा। आप करके देखो, अब छः सौ का छः प्रतिशत निकालो, कितना आता है, दो जीरो से जो दो जीरो कट गई, कितना आया छत्तीस, ठीक है। ऐसे ही अब तीन सौ का निकालो बारह प्रतिशत, ये दो जीरो से दो जीरो कट गई, बारह तीन छत्तीस, समझे। तो बेटा हमने क्या किया है, जब हम इसको आधा कर रहे हैं, मतलब कि जब हम इसको आधा कर रहे हैं यानी कि पचास कर दिया, तो हमें ये दुगना करना पड़ेगा सेम रखने के लिए वैल्यू। अगर हम ये इसको क्या कर रहे हैं बेटा, इसको आधा कर रहे हैं, तो हमें इस वाले को दुगना करना पड़ेगा सेम रखने के लिए। अब यहाँ पे बताओ ये अस्सी रुपये हैं, सत्तर प्रतिशत है, अब हमने अस्सी को आधा कर दिया तो इसका मतलब हमें इसका दुगना करना पड़ेगा, तो दुगना कितना होगा सत्तर का, सत्तर का दुगना होगा एक सौ चालीस, तो यहाँ पर हमारा एक सौ चालीस आएगा। आप करके देखो, अस्सी का सत्तर प्रतिशत कितना होता है बेटा, एक जीरो से एक जीरो कट गई, छप्पन, ठीक है। ऐसे ही चालीस का एक सौ चालीस प्रतिशत निकालो बेटा, एक जीरो से एक जीरो कट गई, एक जीरो से एक जीरो, चौदह चौके छप्पन, ठीक है। तो सेम आएगा आपको, यहाँ पर एक सौ चालीस आ जाएगा और यहाँ पर आपका कितना था पचास प्रतिशत।
ठीक है, नेक्स्ट बेटा क्या है हमारा यहाँ पर, तालिका कक्षा सात के छात्रों की प्रतिक्रियाओं का परिणाम दिखाती है। जब उनसे पूछा गया कि वे अधिक गणित अभ्यास सत्र चाहेंगे तो कितने प्रतिशत लड़कों ने हाँ कहा, कितने ने लड़कियों ने हाँ कहा, कितने प्रतिशत सभी छात्रों ने हाँ कहा, कौन सही था, रेहान या शैली। देखो हाँ कितनों ने कहा, ग्यारह लड़के बारह लड़कियों ने, कुल कितने हो गए, तेईस हो गए। नहीं नौ लड़के ने कहा और अठारह लड़कियों ने नहीं कहा, तो टोटल सत्ताईस ने नहीं कहा। अब हमें क्या करना है, कितने प्रतिशत लड़कों ने हाँ कहा, तो हाँ कितने लड़कों ने कहा, ग्यारह, लेकिन टोटल लड़के कितने हैं बेटा, ये बीस हैं। ऐसे ही लड़कियाँ कितनी हैं, तीस है, और ये टोटल पचास हैं। तो देखो बीस लड़कों में से ग्यारह ने हाँ कहा, इसका प्रतिशत हमें निकालना है। तो ऐसे निकालते हैं, टोटल में से जितनों ने जितनों के बारे में प्रतिशत निकालना उसको ऊपर और गुना कर दो सौ से, एक जीरो से एक जीरो कट गई, दो पंजे दस, तो कितना आया पचपन प्रतिशत पहले का आंसर। फिर कितने प्रतिशत लड़कियों ने हाँ कहा, तो लड़कियाँ कितनी है, बारह ने हाँ किया, तो बारह ऊपर लिखोगे, टोटल कितनी है, तीस है, सौ से गुना कर दो, एक जीरो से एक जीरो कट गई, ठीक है, तीन चौक बारह, यानी कि चालीस प्रतिशत, ठीक है, तो चालीस प्रतिशत लड़कियों ने हाँ करा। अब उसके बाद कितने प्रतिशत सभी छात्रों ने हाँ कहा, तो अब बेटा कितने प्रतिशत सभी छात्रों ने हाँ कहा, तो तेईस, लड़के हों या लड़कियाँ, तेईस ने हाँ कहा। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, तेईस ने हाँ कहा, पचास थे टोटल, ठीक है, कुल पचास हैं लड़के हों या लड़कियाँ, उसका प्रतिशत निकालेंगे, कितना आएगा बेटा, एक जीरो से एक जीरो कट गई, पाँच दूनी दस, छियालीस प्रतिशत ये आया। ओके, अब आपको याद रखना है बेटा, ये इतना कर लिया आपने। उसके बाद यहाँ बोला गया कौन सही था, रेहान या शैली। तो तीन का उत्तर बेटा उसने कहा रेहान ने कि जो तीन का उत्तर होगा वो एक और दो के उत्तर का योग होना चाहिए। एक का उत्तर क्या था बेटा हमारा, पचपन, इसका चालीस और ये हमारा छियालीस है। तो इसने कहा एक और दो का योग, एक और दो का योग करोगे तो बेटा क्या आएगा, पिचानवे प्रतिशत। तो ये तो नहीं आया हमारा, छियालीस है, तो ये गलत है। अब यहाँ तीन का उत्तर एक और दो के उत्तर का आधा होना चाहिए कहीं या उसके बीच का। तो देखो इन दोनों का आधा पहले जोड़ लिया हमने, पिचानवे आया, पिचानवे का आधा करो बेटा कितना होगा, दो चौक आठ, ठीक है, एक हासिल बचा, दो सते चौदह, तो फोर्टी सेवन के समथिंग है, यानी कि फोर्टी सिक्स के ही अराउंड है बेटा ये, ठीक है। तो इसका मतलब ये कहीं ना कहीं सही है, ठीक है, आसपास है। तो कहीं ना कहीं किसने सही कहा, शैली ने सही कहा। तो आप क्या कहोगे, शैली का उत्तर सही था काफ़ी हद तक। नेक्स्ट है बेटा, यह आकृति टेन ग्राम की है, ये वाली। इसका उपयोग पह, पहेली के रूप में किया जाता है। इसके सात टुकड़े हैं। आप मछली या घर जैसी विभिन्न आकृति बनाने के लिए टुकड़ों की व्यवस्था कर सकते हैं, ठीक है। क्या आप सभी सात भागों का उपयोग करके विभिन्न आकृति बना सकते हैं, जैसे ये बनाई गई हैं। फिर पहली आकृति में गहरे, पहली आकृति में गहरे नीले या छायांकित भाग का प्रतिशत निकालें। तो बेटा देखो कैसे निकालेंगे, इसमें क्या है, कितने भाग हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है, सात भाग है। सात भाग में से बेटा कितने छायांकित हैं, तीन भाग, एक दो तीन, ठीक है, तीन भाग इसमें से छायांकित हैं। इसका निकालो, इससे नहीं निकालेंगे हम, इसके जो ये दिए गए बेटा इससे निकालते हैं। छायांकित भाग पहला कितना है, वन बाई फोर, दूसरा वन बाई आठ, तीसरा वन बाई एट, ये भी वन बाई एट है। इनका एलसीएम निकालो, कितना हुआ बेटा, एट एलसीएम आएगा। जब आप आठ चार और आठ का निकालोगे ऐसे करके तो आपका एट आएगा, तो चार दूनी आठ, उसके बाद वन आ जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पर एट से एट कट गया तो वन आ गया। यहाँ पर कितने आए, फोर बाई एट, यानी कि चार एकम चार, चार दूनी आठ, हाफ आया, मतलब ये सारा कितना है, हाफ है, ठीक है। ऐसे ही आप इनका और इनका, इनका, इनका निकालोगे वो भी हाफ ही आएंगे। तो बेटा देखो ये भी हाफ है और ये भी हाफ है, तो टोटल कितना हो गया, हाफ। आधा भाग क्या है, छायांकित है, और आधा भाग क्या हो गया, छायांकित नहीं है। तो आधा भाग छायांकित है तो उसका प्रतिशत निकालोगे तो क्या आएगा, दो पंजे दस जीरो, पचास प्रतिशत। तो पचास प्रतिशत भाग क्या है, छायांकित है, ठीक है, और पचास प्रतिशत नहीं है। ओके, तो ये थी बेटा आपकी आज की वर्कशीट। उम्मीद करती हूँ समझ आ गई होगी। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। इस वीडियो में इतनी, अपना नेक्स्ट टॉपिक जो होगा हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.